हेलो नमस्कार प्यारे बच्चों, अभी इस वीडियो में हम पाँच सौ उनतीस का वर्गमूल कैसे निकालें यह सीखेंगे। आप जानते हैं वर्गमूल को हम कैसे लिखते हैं अंडर सिंबल के द्वारा। यहाँ पर हम अपना अभाज्य गुणनखंड विधि काम में लेंगे। कुछ अन्य वीडियो में हमने भाग विधि से भी निकाल कर दिखाया है। तो इसमें करना क्या है, दी गई संख्या के हमें अभाज्य गुणनखंड करने होंगे। अभाज्य गुणनखंड का मतलब क्या होता है, इस दी गई संख्या को अपने अभाज्य संख्याओं के गुणनफल के रूप में लिखना। तो बच्चों सर्वप्रथम आपको मालूम होना चाहिए कि हमारी अभाज्य संख्याएँ कौन सी है। देखिए दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस और तेईस और आपका उनतीस। अब मैं आपको कुछ नियम बता देता हूँ, उनके द्वारा आप अपनी कैलकुलेशन फास्ट कर सकते हैं। देखिए वे संख्या जिनका इकाई अंक क्या हो, जीरो, दो, चार, छः, आठ, इनमें से कोई हो, वे संख्या क्या रहती है आपकी, दो से विभाज्य रहती है। तो क्या यह दो से विभाज्य नहीं, इसका इकाई अंक देखो कितना है, नौ, जो कि इनमें से नहीं है। तीन की बात करें तो अंकों को जोड़ने पर जो आपकी फाइनल संख्या बन रही है वो यदि तीन से विभाज्य है, यह भी तीन से विभाज्य होगी। जो यहाँ फाइनल संख्या बन रही है वो आपकी तीन से विभाज्य नहीं है, मतलब ये आपका तीन से भी विभाज्य नहीं है। पाँच का चेक करो क्या होता है नियम, इकाई अंक क्या हो, जीरो या पाँच हो, ये आपका पाँच से भी विभाज्य नहीं है। ऐसे करके हम आगे बढ़ते गए और तेईस के पास आ गए, तो ये आपका तेईस से विभाज्य। कभी कभार देखिए इसमें थोड़ा आपको मेहनत करना पड़ता है, भाग विधि में इतना मेहनत नहीं करना पड़ता है, लेकिन जब आपको परीक्षा में कुछ इस तरीके से पूछ लिया गया है या आपको यही मेथड समझ आ रखा है तो उस समय आपको इसी मेथड से करना पड़ता है। तो अब हम इसमें जैसे तेईस का भाग दे देते हैं, कितनी बार छियालीस आ गया, उसके बाद माइनस किया, ओके, माइनस करने पर हमारे पास छः आ जाता है, ऊपर से नौ को यहाँ ले आते हैं। अब तेईस को हम तीन से गुणा करते हैं, कितनी बार गया, तीन बार, कितना आ गया? सिक्सटी नाइन, फिर माइनस किया आपका ज़ीरो आ गया, ओके। तो हमने तेईस का भाग दिया इसमें पाँच सौ उनतीस में, देखिए जीरो आया, इसका मतलब क्या है, ये आपका तेईस से विभाज्य है। पहले हमने जिस भी संख्या का भाग दिया तो हमें जीरो नहीं मिल रहा था, इसका मतलब ये है उन संख्याओं से विभाज्य नहीं था। कितना मिल रहा है भागफल हमें तेईस मिल रहा है, फिर तेईस में तेईस का भाग दिया एक आ गया, तो पाँच सौ उनतीस का हमारे पास ये गुणनखंड आ गए तेईस गुणा तेईस। हमें क्या चाहिए इसका वर्गमूल करना क्या है, बिल्कुल सिंपल है, दो समान संख्या का जोड़ा और प्रत्येक जोड़े में से इसको एक बार यहाँ लिखना है, तो कितना आ गया आपका तेईस आ गया।